दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में 3009 नए संक्रमित की हुई पहचान, पटना में छह केस। जी हाँ, बिहार में कोरोना की तीसरी लहरें धीरे धीरे काबू में आते दिख रही है। राज्य में पिछले 24 घंटे में कुल 3009 नए संक्रमित की पहचान हुई है। वहीं राजधानी पटना में एक बार फिर से मरीजों की संख्या में कमी देखने को मिली है। जी हाँ, पटना में पिछले 24 घंटे के दौरान कुल छह नए मरीजों की पहचान की गई है। पटना में संक्रमण दर बारह दशमलव ज़ीरो सात पाई गई है। वहीं पटना के अलावा समस्तीपुर में 222 में संक्रमित पाए गए हैं, जबकि पूर्णिया में 118, मुजफ्फरपुर में 117 नए मरीजों की पहचान हुई है। वहीं अन्य जिलों की बात करें तो अररिया में कुल चौवन, अरवल में उनतीस, औरंगाबाद में साठ, बांका में बत्तीस, बेगूसराय में तिरासी, भागलपुर में सतहत्तर, भोजपुर में सतहत्तर, बक्सर में अड़तालीस, दरभंगा में उन्यासी, पूर्वी चंपारण में सड़सठ, गया में अंठावन, गोपालगंज में इकसठ, जमुई में बावन, जहानाबाद में तेरह नए मरीजों की पहचान हुई है। इसके अलावा कैमूर ज़िले में चौंतीस, कटिहार में चौंतीस, खगड़िया में नौ, किशनगंज में अट्ठाईस, लखीसराय में छत्तीस, मधेपुरा में एक सौ छब्बीस, मधुबनी में इक्यावन, मुंगेर में अट्ठासी नए मरीज़ मिले हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार के किसी भी कोविड केयर सेंटर में भर्ती मरीज़ नहीं, अस्पताल में भी तेज़ी से कम हुए कोरोना संक्रमित। जी हाँ, बिहार में कोरोना के मामले अब घट रहे हैं। पिछले 14 जनवरी से कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने बताया कि राज्य में न सिर्फ़ संक्रमितों की संख्या में गिरावट देखी जा रही है, बल्कि पॉजिटिविटी रेट में भी गिरावट हो रही है। साथ ही उन्होंने बताया कि राज्य में निन्यानवे फ़ीसदी टीकाकरण हो चुका है, जल्द ही शत प्रतिशत टीकाकरण लक्ष्य को हासिल कर लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट, अगले चार दिनों तक ग्यारह जिलों में बारिश और ओला गिरने की चेतावनी। जी हाँ, बिहार में ठंड का कहर जारी है। बिहार वासियों को कोल्ड डे और कनकनी से फ़िलहाल निजात नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग की माने तो शनिवार, रविवार और सोमवार को कई जिलों में बारिश और ओला गिरने की संभावना है। मध्य प्रदेश की ओर चक्रवर्ती स्थिति बनने और उसके एक दो दिनों में बिहार की ओर बढ़ने से बारिश की स्थिति बनेगी। मौसम विभाग ने बिहार के ग्यारह जिलों में आंशिक बारिश का अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज, बक्सर, आरा, अरवल, रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद में हल्की बारिश होने की संभावना है। आपको बता दें कि आज और 23 जनवरी को पटना समेत प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में गरज के साथ बारिश होने का पूर्वानुमान है। इन सभी जिलों में ओला और ठनका गिरने का भी अलर्ट जारी हुआ है। वहीं 24 जनवरी को मध्य बिहार और पश्चिमी बिहार में कुछ हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर से ज़्यादा ठंड हुआ बिहार। पटना में पारा वहाँ से दो डिग्री नीचे 12 से अधिक शहर रहा कोल्ड डे। जी हाँ, हाड़ कपाती ठंड से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। जम्मू से भी ज़्यादा ठंड बिहार में पड़ रही है। जम्मू का न्यूनतम तापमान आठ दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि गया का पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान चार दशमलव छः, पटना में छः दशमलव छः डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। गया में यह इस सीजन का सबसे कम न्यूनतम तापमान है। वहीं पटना का यह न्यूनतम तापमान 2019 के बाद जनवरी में एक बार फिर दर्ज किया गया है, जो सामान्य से दो डिग्री कम है। पटना, गया, सारण, पूर्णिया, अररिया, भागलपुर, दरभंगा, फारबिसगंज, मोतिहारी सहित करीब दर्जन भर जगहों पर आज कोल्ड डे घोषित किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाहरी राज्यों की महिला नहीं बन सकती है आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका, जाने क्यों रद्द होगा आवेदन। जी हाँ, दूसरे राज्य से ब्याह कर बिहार आई बहू अपने मायके में बनवाए गए जाति प्रमाण पत्र के आधार पर आंगनबाड़ी केंद्रों में सेविका व सहायिका नहीं बन पाएगी। दूसरे राज्यों के जाति प्रमाण पत्र सेविका व सहायिका की नियुक्ति के आवेदन में संलग्न किए गए आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। जाति प्रमाण पत्र देना ही है तो बिहार में बना होना चाहिए। राज्य के बाहर के अभ्यर्थी का उनके मूल राज्य से निर्गत जाति प्रमाण पत्र के आधार पर बिहार राज्य में आरक्षण का लाभ प्राप्त करना वैध नहीं माना जा सकता है। यह भी स्पष्ट किया गया है कि राज्य के बाहर के अभ्यर्थी यदि किसी आरक्षित श्रेणी में सूचीबद्ध हो और उनकी जाति बिहार राज्य में भी उसी आरक्षण श्रेणी में सूचीबद्ध है, तब भी बिहार राज्य में उन्हें आरक्षित वर्ग के अंतर्गत आरक्षण का लाभ नहीं दिया जा सकता है। बड़ी खबर, बिहार में इंटर मैट्रिक परीक्षा का काउंटडाउन शुरू, 26 जनवरी तक बावन लाख किशोरों का टीकाकरण अब चुनौती। जी हाँ, बिहार बोर्ड के इंटर और मैट्रिक परीक्षाओं की तिथि अब नज़दीक होती जा रही है। कोरोना की तीसरी लहर के बीच संक्रमण से बचाव करते हुए परीक्षार्थियों का एग्जाम आयोजित कराना बोर्ड के साथ साथ स्वास्थ्य विभाग के लिए भी एक चुनौती बन चुका है। मैट्रिक और इंटर के परीक्षार्थियों को एग्जाम शुरू होने से पहले कोविड टीका लगाने के लिए जोर शोरों से प्रयास किया जा रहा है। वहीं किशोरों के टीकाकरण अभियान में रखा गया लक्ष्य अब एक चैलेंज बन चुका है। जी हाँ, आपको बता दें कि बिहार में 26 जनवरी के पहले तिरासी लाख किशोर किशोरियों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए पूरी ताकत लगा दी गई है। अभिभावकों को जागरूक भी किया जा रहा है, लेकिन तमाम प्रयासों के बाद भी अभी इस लक्ष्य को हासिल करना एक चैलेंज बना हुआ है, क्योंकि छः से सात दिनों के अंदर में करीब बावन लाख को टीकाकरण अभी बाकी है।
बड़ी खबर, बिहार को मिलेगा एक और नया एक्सप्रेसवे, बिहार वासियों के लिए दिल्ली का सफर होगा आसान। जी हाँ, भारत माला परियोजना के दूसरे फेज बिहार को नया एक्सप्रेसवे मिलने वाला है। यह वाराणसी से राज्य के कैमूर और रोहतास जिले से रांची होकर कोलकाता तक जाएगा। इसकी लंबाई करीब 600 किलोमीटर होगी। इसके बनने से वाराणसी से कोलकाता का सफर करीब छः से साढ़े छः घंटे में तय किया जा सकेगा। फिलहाल इस सफर में करीब 12 से 13 घंटे लगते हैं। इस एक्सप्रेसवे का पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से जुड़ाव होने के कारण कोलकाता से दिल्ली का सफर भी आसान हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में भिखारियों को जोड़ा जाएगा स्वरोजगार योजना से, समाज कल्याण और पर्यटन विभाग चलाएगा अभियान। जी हाँ, राज्य के सभी पर्यटन स्थलों से भिक्षावृत्ति खत्म करने के लिए समाज कल्याण विभाग और पर्यटन विभाग की ओर से एक पहल की जा रही है, जिसमें जुलाई 2022 तक सभी पर्यटन वाले जगहों से भिक्षावृत्ति से मुक्त कराने के लिए अभियान चलाया जाएगा। इसके लिए वैसे भिखारियों की जिलों में टीम तैयार की जा रही है जो खुद पहले भिक्षावृत्ति से जुड़े हुए थे। इन लोगों के माध्यम से नुक्कड़ नाटक के द्वारा जागरूक कर सभी भिखारियों को स्वरोजगार से जोड़ने की प्रक्रिया की जाएगी। इसके लिए सभी जिलों को दिशा निर्देश भी भेजा गया है। अगली बड़ी खबर, शादी समारोह स्थलों पर मास्क पहनना अनिवार्य, बाजारों में विशेष धावा दल करेगा जांच। जी हाँ, बिहार में शादी विवाह के सीजन में बाजार में आने वालों के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। साथ ही community hall, banquet hall, hotel सहित अन्य शादी समारोह स्थलों और वाहनों में कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराने का निर्देश दिया गया है। आपको बता दें कि प्रमंडलीय आयुक्त पटना कुमार रवि ने प्रमंडल के सभी जिलों के डीएम एवं वरीय पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बैठक की। जिलावार समीक्षा में पाया गया कि मास्क का अनिवार्य प्रयोग सुनिश्चित कराने के लिए सभी जिलों में धावा दल काम कर रहे हैं। सभी छह जिलों में 225 धावा दल बने हुए हैं। 19 जिलों तक उनतीस हजार आठ सौ सतहत्तर लोगों से बाईस लाख सत्तावन हजार छः सौ अस्सी रुपये जुर्माना वसूला गया है। वहीं वाहनों की जांच क्रम में अब तक तैंतीस लाख अड़सठ हजार छः सौ पचहत्तर रुपये वसूला गया है। चौहत्तर वाहनों को जब्त भी किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड एग्जाम में कक्षा में जगह नहीं तो बरामदे और पंडाल में बैठेंगे छात्र, कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए बनाया गया यह नया प्लान। जी हाँ, बिहार में इंटर और मैट्रिक परीक्षा में कोरोना संक्रमण से परीक्षार्थियों को बचाया जा सके, इसके लिए सामाजिक दूरी का पालन सख्ती से किया जाएगा। बिहार बोर्ड की माने तो एक बेंच के दोनों कोनों पर दो ही बच्चे बैठेंगे, उसके पीछे दो फीट की दूरी पर दूसरा बेंच होगा। इस बेंच पर एक छात्र को बैठाया जाएगा। इसके बाद तीसरे बेंच पर फिर दो छात्रों को अलग अलग बैठाया जाएगा।
इसे डायग्राम में बनाकर बोर्ड ने सभी जिला शिक्षा कार्यालय को भेजा है। इसी क्रम में सभी कक्षाओं में परीक्षार्थियों को बैठाया जाएगा। अगर किसी स्कूल में जगह की कमी होगी तो परीक्षार्थियों को बरामदे में बैठाया जाएगा। अगर इसके बाद भी जगह कम पड़ती हो तो पंडाल और टेंट लगाकर स्कूलों द्वारा परीक्षा ली जाएगी। अगली बड़ी खबर, पटना म्यूजियम में दिखेगी गंगा की संस्कृति और इतिहास की झलक, टनल से सीधे आ सकेंगे दर्शक। जी हाँ, बिहार म्यूजियम की तरह पटना म्यूजियम का आकर्षण भी जल्द ही बढ़ने वाला है। दर्शकों के लिए यहाँ गंगा और पाटलिपुत्र गैलरी खास होगी। गंगा गैलरी में दर्शक पटना में गंगा की संस्कृति और पाटलिपुत्र गैलरी में पटना के इतिहास से रूबरू हो सकेंगे। यह दोनों गैलरी डिजिटल होगी। यह गैलरी पटना म्यूजियम परिसर में एक सौ अंठावन करोड़ की लागत से बनाए गए भवन में होगी। भवन बनकर तैयार है, गैलरी भी बन चुकी है। इसे अंतिम रूप देने की तैयारी चल रही है। मार्च तक इसे मूर्त रूप से देने का लक्ष्य तय किया गया है। अगली खबर, बिहार में कचहरी सचिवों को मिलेगा मानदेय, न्याय मित्रों को भी दिसंबर तक मिलेगी फीस। पंचायती राज विभाग ने सैंतालीस करोड़ राशि की आवंटित। जहां पंचायती राज विभाग ने कचहरी सचिवों के मानदेय और न्याय मित्रों की फीस के लिए राशि आवंटित कर दी है। वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए जारी हुई इस राशि से ग्राम कचहरी सचिवों को दिसंबर तक का मानदेय मिलेगा। इसके साथ ही ग्राम कचहरी के न्याय मित्रों को दिसंबर तक ही उनकी तय फीस का भुगतान होगा। इसके लिए पंचायती राज विभाग ने बाईस करोड़ चौरासी लाख बीस हजार रुपये आवंटित किए हैं। अगली बड़ी खबर, इंडिया गेट पर बुझेगी अमर ज्योति। फजीहत के बाद पीएम ने सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाने का कर दिया ऐलान। जी हां, दिल्ली के इंडिया गेट पर 50 सालों से जल रही अमर जवान ज्योति कल बुझा दी गई है। उसके बदले इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाई जाएगी। इस बात की जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके दी है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि ऐसे समय जब पूरा देश नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मना रहा है, मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि ग्रेनाइट से बनी उनकी भव्य प्रतिमा इंडिया गेट पर स्थापित की जाएगी। यह उनके प्रति भारत के ऋणी होने का प्रतीक होगा। और अंत की बड़ी खबर, T twenty cricket world cup मैचों का शेड्यूल जारी, पाकिस्तान से होगा भारत का पहला मुकाबला। जी हां, आईसीसी ने इस साल ऑस्ट्रेलिया में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का शेड्यूल जारी कर दिया है। आपको बता दें कि भारत को इस टूर्नामेंट में अपना पहला महामुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ खेलना है, जो 23 अक्टूबर को मैच मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर खेला जाएगा। वहीं आपको बता दें कि पहला मुकाबला 16 अक्टूबर को खेला जाएगा, वहीं फाइनल 13 नवंबर को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर खेला जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि इस साल होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कौन सी टीम फाइनल का खिताब जीतेगी। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।